Hello children, आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं class 11 English 1.3 the call of the soil. Okay, the call of the soil. Children, इस चैप्टर को हमने एक पार्ट हमने सिखा दिया है। इसमें राइटर वेंकटेश्वरन अय्यर जो कि ऑर्गेनिक खेती करना चाहते थे। ओके, तो सबसे पहले उन्होंने पार्ट वन में आप देखोगे बच्चों, आप तो पता चलेगा कि उसमें आप ये देखोगे कि पहले वो फर्स्ट टाइम मूंग का फसल उगाते हैं और बहुत अच्छा उनको मिलता है फसल, बिना कुछ खाद डाले, किसी भी तरह का केमिकल्स यूज़ नहीं किए थे। तो फिर उनका हौसला बढ़ता है, तो फिर वो एक चावल का ट्रेडिशनल वैरायटी बोना चाहते थे और उसके लिए वो सीड उनको कहीं मिल नहीं रहा था। पार्ट वन में हमने ये सब देखा था, सीड उनको मिल नहीं रहा था तो यहाँ वहाँ बहुत जगह वो भटक रहे थे। तो अभी आज इस आज इस वीडियो में, अच्छा पिछले वीडियो में एक चीज़ और बताऊंगी आप लोगों को, वो मतलब जो गवर्नमेंट, जो सरकारी ये होते हैं ना, एग्रीकल्चरल ऑफिसर होते हैं, वहाँ पर भी ये गए थे, तो उन लोगों के पास भी ये सीड नहीं था जो उनको चाहिए था। तो अभी क्या है, अभी इस वीडियो में देखोगे आप कि वो कहाँ पर आए हैं, ठीक है। This time it was the Adivasi Mahamandal at Kasa which buys rice from the Adivasi villagers on behalf of the government. अभी इस बार ये एक आदिवासी महामंडल में आए हैं, एक आदिवासी महामंडल एक ग्रुप था, ओके, जो गवर्नमेंट की तरफ से, कासा एक जगह है बच्चों, कासा एक जगह है, वहाँ पर आदिवासी महामंडल के पास वो आए हैं, जहाँ पर लोग गवर्नमेंट की तरफ से आदिवासी गांव वाले क्या करते थे, चावल बेचते थे, अरे सॉरी बाइस खरीदते थे, ओके। तो Kasbai did not figure in their files. Kasbai नाम का जो जो उनको चाहिए था, कासबाई एक ट्रेडिशनल वैरायटी चावल का है, वो उनके यहाँ था ही नहीं, तो कैसे वो खरीदते वो लोग। देखो क्या है, मार्केट में बहुत अलग अलग वैरायटीज सब चावल की थी, ओके, सब लोग वही खरीदते थे, लेकिन कोई भी ऐसा चावल का वैरायटी नहीं था कासबाई नाम का। A good indication why people did not grow it anymore. The market itself did not recognize the rice, so if you grew it would not be able to sell it. However, the officer in charge here had more knowledge of rice and did remember Kasbai being sold to him a few year, years ago. हम्म, देखिए अभी अब हम ये यहाँ पर क्या देख रहे हैं? हाँ, अ गुड इंडिकेशन, इंडिकेशन मतलब इशारा, संकेत, ठीक है। लोग नहीं ग्रो करते थे, लोग अलग, देखो a good indication why people did not grow it, किसको इट किसके लिए कहा गया है? कासबाई, जो उनको चाहिए था वैरायटी, वो लोग नहीं ग्रो करते थे। ओके, ग्रो नहीं करते थे तो मार्केट में आता नहीं था, मार्केट वाले पहचानते नहीं थे वो चावल को। तो अगर आप ग्रो करोगे, जो यहाँ पे जो इंचार्ज है, जो साथ में इनके था, कहाँ गया ऑफिसर इंचार्ज, ठीक है, उन्होंने बताया कि इन लोग को नॉलेज ही नहीं है उस वैरायटी के बारे में जो आप ढूंढ रहे हो, कासबाई नाम का जो वैरायटी है। आई बात समझ में? Did remember Kasbai being sold to him a few years ago. कुछ सालों पहले ये लोग कासबाई नाम का चीज़ बोते थे, उनको याद आया कि कुछ सालों पहले ये कासबाई नाम का वैरायटी बोया जाता था, मगर अभी इस समय नहीं बोया जा रहा है। Okay, so when I in Dhaniwadi Baban and I started looking for Devu Handa and found a greying old man wearing, wearing a cap sitting outside his house on a charpai, an ex-sarpanch of the village. He had acres of land, a huge house and a large family. यहाँ तक पहले देख लेते। इसलिए मैं when I in Dhaniwadi, okay, Dhaniwadi place, okay, Bapan जो, अ, एक आदमी था, ओके, बता रहे कि जब हम चलने लगे किसके, धानीवरी एक जगह है, वहाँ पर हम जब गए तो देवू हांडा से मिले, जो कि एक बूढ़े से आदमी थे, अपने घर के सामने एक चारपाई पे ऐसे बैठे थे। ओके, वो पहले सरपंच रह चुके थे गांव के, उनके पास एकड़ ज़मीन था, बहुत ज़मीन था उनके पास, और उनकी बहुत बड़ी फैमिली भी थी। After exchanging the usual pleas-, uh, pleasantries, we came, we came to the topic of Kasbai. Uh, the mere mention of Kasbai and Devu Handa drifted into the past. His eyes turned dreamy and with a tremble in his voice, his, he told us how the entire wait, हाँ, इतना हम देख लेते पहले। तो आपको पता चला कि उनके पास बहुत ज़मीन थी और बहुत बड़ा परिवार था, बूढ़े से थे, अपने घर के सामने वो चारपाई पे बैठे थे, पहले के सरपंच रह चुके थे। तो काफ़ी देर उनसे अच्छी अच्छी बातें करने के बाद हम टॉपिक पे आ गए, कासबाई नाम के टॉपिक पे आ गए। हमने ये टॉपिक मेंशन किया कि भाई हमें कासबाई नाम का एक ऐसा सीड चाहिए चावल का। तो देवू हांडा ने, वो देवू हांडा एकदम अपने सपनों में खो गए, एकदम उनकी आंखें चमक गई, एकदम ड्रीमी हो गई, ख्वाबों में डूब गए वो।
उनकी आवाज़ लड़खड़ाने लगी, एकदम पूरा का पूरा वो एकदम अपने पास्ट में चले जाते, क्योंकि उनको भी ये राइस बहुत पसंद था। ठीक है, <coughs> एंटर। अच्छा, अब देखिए हमने यहाँ तक देखा, ओके, वही कि एक समय था जब हम कासबाई ये ग्रो करते थे, कितना अच्छा था, ये सब सोच रहे थे, सपने में डूब गए। He said there was a time when people passing our village during lunch time would be forced to stop and ask for a meal. Such was the alluring aroma of Kasbai. The entire area would have this heady aroma hanging in the air as all the houses cooked the same rice. यहाँ तक देख लेते हैं। बता रहे हैं कि एक समय था जब लोग हमारे गांव की तरफ से अगर गुजरते थे और वो अपने आप और हमारे घरों में यही चावल पकता था ना, तो बता रहे हैं कि जब हमारे गांव से कुछ लोग गुजरते थे तो वो अपने आप को रोक नहीं पाते थे, एकदम वो फोर्स नहीं कर पाते थे कि अब चलो यहाँ से, वो रोक नहीं पाते थे अपने आप को। वो उनका खाने का मन करता था क्योंकि इतनी गजब की स्मेल थी हमारे कासबाई, एल्यूरिंग एरोमा, बहुत अट्रैक्टिव, बहुत ही लालच दिलाने वाली स्मेल थी कासबाई राइस की। वो लोग वहीं पे खाने के लिए रुक जाते थे। पूरा, पूरे एरिए में यही चावल पक रहा होता था, हवा में यही खुशबू पूरी फैली रहती थी, सेम राइस पकता था। ठीक है, वही रे-, वही राइस जो आप आज यहाँ पे ढूंढ रहे हो। Today he said no one grew Kasbai and everyone had shifted to growing the new hybrid varieties. He claimed he had to force him himself to eat this rice that was so insipid. Okay, अब देख लेते हैं। अब बता रहे हैं कि आज, अच्छा टुडे ही से आज उन्होंने बोला कि आ, कोई भी कासबाई ये वैरायटी नहीं बोता है, सब लोग अभी शिफ्ट कर लिए हैं किसमें, हाइब्रिड अलग-अलग वैरायटीज़ के फ-, फसल को बोते हैं, अलग-अलग वैरायटी जो चावल के वो बोते हैं। वो लोगों ने अभी वो कासबाई नहीं बोते। और ये इन्होंने दावा किया, इन्होंने ये कहा कि ये जो, ये जो चावल इस समय जो खाते हैं ना, ये बहुत ही इंसिपिड, मतलब बहुत ही फीका है, बहुत फीका। जो इस समय खुद खाते हैं बहुत ही फीका चावल खाते हैं, वो पहले जैसा चावल नहीं है जो कि जो बात चल रही है कासबाई राइस की, वो अब नहीं बन रही है, तो बहुत फीके चावल ही खा रहे हैं। With the advent of irrigation, farmers were tempted to grow a second crop, and Kasbai, being a long duration rice, was replaced by the shorter duration hybrid so that the harvest could be done earlier. अभी बता रहे हैं कि ये जो किसान लोग हैं ना, अ, प्रयास किए ग्रो करने का सेकेंड क्रॉप, ओके, कासबाई की जगह पे इन्होंने ये इसलिए बोना चालू किया कि ये बहुत कम समय लेता है, कासबाई बहुत लंबा समय लेता है, बहुत लंबा समय लेता है, इसके लिए ये लोग यही अलग-अलग जो हाइब्रिड्स, ये जो अलग-अलग वैरायटीज़ के जो राइस के वैरायटीज़ है वो फसल उगाते हैं कि वो जल्दी से जल्दी उग जाए। ओके, आगे है, this ensured that the farmers could take up a second crop. इसकी वजह से, यही वजह है कि ये लोगों ने सेकेंड क्रॉप को उगाना चालू चालू कर दिया। सेकेंड क्रॉप मतलब वही जो डिफरेंट वैरायटीज़ जो बाद में मिले वो वो लोग ने बोना चालू कर दिया। I asked why he had shifted if he was so unhappy with the hybrids. No one forced him to, uh, did they? He smiled and replied that their fields did not have fences and once the harvest was over the cattle were released. आगे बताती हूँ आपको, इतना देख लेते पहले। राइटर बोल रहे हैं कि मैंने उनसे पूछा तो आप क्यों इतने दुखी हो, आपको तो बोना चाहिए, आपको तो कोई ज़बरदस्ती नहीं किया ना कि आप डिफरेंट टाइप के चावल बोने लगे, आपको तो बोना चाहिए ना, आप इतना दुख व्यक्त कर रहे हो तो आपको तो बोना चाहिए। तो वो आदमी जो बता रहे थे, जो सरपंच, वो स्माइल किए और उसका जवाब उन्होंने दिया, बोले कि भाई देखो ऐसा है कि हमारे फील्ड, हमारा जो खेत है उसके किनारे किनारे जो फेंस है, जो दीवारें होती है वो नहीं है। ओके, अब जब हार्वेस्ट सबका, सब लोगों ने वही शॉर्ट ड्यूरेशन वाला चुन लिया है तो फटाफट उनका फसल तैयार हो जाता है और ये हमारा कासबाई बहुत टाइम लेता, आपको पता है कि ये ज़्यादा समय लेता है, अभी मैंने आपको बताया था। तो तो जो कैटल, जो मवेशी है, जो जानवरों का जो झुंड है, वो लोग तो अपना फसल काट के ले लेते, ठीक, ये सब इसमें लिखा नहीं है, मैं आपको डीप मीनिंग बता रही हूँ इसका, ठीक है। तो ये लंबा ड्यूरेशन होता है कासबाई का, तो ये सब जो कैटल हैं वो आके क्या करते हैं, हमारे फील्ड में घुस जाते, ठीक, और इनटू द फील्ड्स घुस जाते उनके फील्ड में। And if my field alone has Kasbai, it will be a treat for the cattle, he explain. उन्होंने बताया कि अगर भाई सब लोग अपना फसल काट लेते हैं जल्दी जल्दी, अगर मेरा कासबाई इसमें रहता क्योंकि वो लंबा समय लेता है तैयार होने में, तो सारे जानवर मेरे फसल को खा जाते, बहुत अच्छा खासा ट्रीट हो जाता उनके लिए। ये तो इस ये उन्होंने जवाब दिया। Sometimes we have sorry sometimes we have to fall in line with the community, he lamented. उन्होंने दुख व्यक्त किया कि कभी कभी न चाहते हुए भी वो काम करना पड़ता है जो लोग, जो दूसरे लोग कर रहे होते हैं, इसके लिए बता रहे कि मुझे भी करना पड़ा। Hybrids need more water, fertilizers and pesticide. He said that yields were good initially but of late had reduced a lot. ये बता रहे कि जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो चावल की जो वैरायटीज़ हैं उनको बहुत पानी चाहिए रहता है, बहुत फर्टी खाद चाहिए रहता है, बहुत उनको दवाइयाँ छिड़कनी पड़ती हैं। उन्होंने बताया कि शुरुआत में तो ये बहुत अच्छा हुआ, बहुत अच्छे से इन्होंने पैदा किया, लेकिन बाद में ये भी बहुत ही रिड्यूस हुआ, बहुत मात्रा में नुकसान हुआ, ख़राब हुआ जो हाइब्रिड्स जो वैरायटीज़ वो फसल की। Besides, he said that each year they had to increase, increase the quantity of urea and pesticide they used. इसके अलावा उन्होंने ये भी बताया कि हर साल बहुत ज़्यादा इसकी क्वांटिटी यूरिया का और पेस्टिसाइड्स का बढ़ता ही जाता है। ये हर साल और रिक्वायर करता है कि ज़्यादा ज़्यादा दवाइयाँ छिड़कनी पड़ती हैं।
कासबाई की बात नहीं हो रही है, ये जो इन लोगों ने चूज़ किया शॉर्ट ड्यूरेशन वाला चावल ना, वो उसकी बात चल रही है। It was as if the newer hybrids had an insatiable, insatiable, insatiable मतलब होता है लालची, ऐसा कुछ जैसे, इम्पॉसिबल टू सेटिस्फाई, जो, जो सेटिस्फाई होने बहुत इम्पॉसिबल सा काम हो, that is insatiable. Insatiable मत पढ़ना, insatiable. It was as if the new hybrids had an insatiable appetite for chemicals. ऐसा लगा जैसे कि इसको एकदम एक भूख है, कभी न संतुष्ट होने वाला एक अपेटिट, एक भूख केमिकल्स की, कि इसको और खिलाओ केमिकल्स तब ये फसल होती थी, नहीं तो ख़राब होती थी। He told us that even when there were flash floods in the 60s, Kasbai had stood its ground. He fondly remembered how the rice was still standing when they all returned to the village after the... अच्छा, इतना देख लेते हैं। देखिए, ये बता रहे हैं कि उन्होंने ये भी बताया कि एक बार सिक्सटीज़ के दशक में, मतलब सिक्सटीज़ के दशक समझ रहे हैं ना आप, सिक्सटीज़ के डिकेड में बाढ़ आई थी तो कैसे सब गांव वाले भी भाग गए थे, सारी फसल नुकसान हो गई थी। लेकिन एक कासबाई चावल जो बहुत स्ट्रांग होता है, ग्राउंड में ऐसे जस का तस खड़ा का खड़ा ही रह गया था वो। और ही फाउंड, और उन्होंने ये रिमेंबर किया, ये याद ये किया कि कैसे राइस एकदम से खड़ा का खड़ा ही रह गया, जबकि सारे विलेजर्स वहाँ से टर्न हो गए थे, भाग गए थे। बाढ़ के बाद जब वो लोग आए तो उन्होंने उसको देखा खड़ा था। Such was the strength of rice, of the rice, but look what we have done, he rued. अब ये बता रहे कि देखो ना, सब लोग जब आए तो किसी चावल की मजबूती है, इतना स्ट्रॉन्ग राइस का ये वैरायटी है, आ, हमने देखो क्या कर दिया। बोले देखो ना हमने क्या कर दिया। ही रूड मतलब वो पछताए, अफसोस जताए। ओके, आगे चलते हैं, फटाफट देख लेते हैं। As he went on reminiscing, reminiscing about the rice, we gently guided him back to the reason for our visit, the Kasbai seeds. He was sure that there was not a single villager in this area who would have the seeds of Kasbai. यहाँ तक देख लेते हैं। अब मैंने, हम लोगों ने उनको याद दिलाया भाई कि हम जिस मकसद से आए हैं, अभी आप ख्वाब से हटो, सामने आओ कि अभी हम, हमें कुछ चाहिए। कासबाई सीड की हमने उनको याद दिलाई तो उन्होंने <clears throat> साफ साफ इनकार कर दिया, बता दिया कि इस गांव में तुम्हें कभी भी यहाँ पर कहीं भी ये सीड नहीं मिलेगा, कासबाई का सीड आपको नहीं मिलेगा किसी भी गांव में। अकॉर्डिंग टू हिम, उनके हिसाब से the only people who still grew it were the Adivasis in the in a hamlet at the foothills of the mountains in the next village Asarwadi. उनके हिसाब से उन्होंने ये बताया कि जो नेक्स्ट विलेज है, अगला विलेज, आपको देखो पहली बात ये देख लीजिए आप लोग कि कहाँ गए हम लोग, हम्म, आ, एक सेकेंड, हाँ हेमलेट कहाँ गया, हाँ हेमलेट, हेमलेट का मतलब होता है छोटा सा गांव। एक सेकेंड, हाँ हेमलेट का मतलब होता है बच्चों छोटा सा गांव। ओके, बता रहे फुट हिल्स मतलब देखो जो पहाड़ी के नीचे होता है, जो पहाड़ी के नीचे का होता है, ठीक है। फुट हिल्स मतलब पहाड़ के नीचे। बता रहे कि एक पहाड़, अच्छा आगे का जो गांव है अंसा असारवारी करके, उस वो पहाड़ी के नीचे है, छोटा सा गांव आदिवासियों का है, वहाँ आदिवासी लोग रहते हैं, वही लोग इसको उगाते हैं। ओके, अब इनको पता चल गया पता। We bid farewell to Devu Handa who lovingly blessed us and said, Mahalakshmi, the local goddess, will give you the seeds of Kasbai. Bid मतलब बोलना, जैसे विश करते किसी को तो ऐसे फेयरवेल करने के लिए, विदा लेने के लिए बिड होता है यूज़, ठीक। तो हमने उनको फेयरवेल बोला, हमने विदाई मतलब ऐसा बाय बाय किया देवहांडा को, जिन्होंने हमें बहुत प्यार से ब्लेस किया, आशीर्वाद दिया, बोला कि महालक्ष्मी ये जो लोकल गॉडेस यहाँ की हैं, जो स्थानीय देवी हैं, महालक्ष्मी करे, भगवान करे कि आपको कासबाई का सीड आपको मिल जाए। In Asarwari village we asked the sarpanch to help us as we were not very fluent with the local dialect. He sent his assistant Jeevan with us into the hills. इन्होंने बताया क्या, देखो आसरवारी विलेज में उनको जाना था, तो उन्होंने बोला सरपंच से कि हमें हेल्प चाहिए भाई, हम उन आदिवासियों की भाषा तो समझते नहीं है, लोकल वहाँ का जो भाषा है हम तो वो भाषा में फ्लुएंट है नहीं, हमें आता नहीं है, तो आप कुछ, तो उन्होंने क्या किया, अपना असिस्टेंट जीवन, जीवन को उन्होंने भेजा, जीवन नाम का एक आदमी था उनका असिस्टेंट, उसको उन्होंने भेजा उनके साथ जाने के लिए पहाड़ी पे। ओके, तो वही ट्रांसलेट करके उनको बताता सब चीज़। After a half hour walk through thick vegetation, crossing numerous streams and ditches and scrambling over rocks and gravel, we reached the sleepy hamlet of Boripada. अच्छा, बोरीपाड़ा का छोटा सा स्लीपी गांव। ओके, अब देखिए, अच्छा अब उनको रास्ते में एक डेढ़ घंटा वो चले, नहीं आफ्टर अ हाफ आवर, आधा घंटा वो तक उनका वॉक चला, जिसमें कि बहुत घने घने वनस्पतियाँ थी, मतलब सब प्लांट्स सब छोटे छोटे रास्ते में पड़े, नंबर ऑफ स्ट्रीम्स थे, मतलब झरने थे, छोटी छोटी नदियाँ थी, डिचेस थे, गड्ढे थे, स्क्रैम्बलिंग ओवर रॉक्स, पत्थरों पे चलना पड़ा, और ग्रेवल मतलब कंकड़ होता है, अच्छा अच्छा जो स्मॉल स्टोन्स होते हैं वो होता है। तो इसके तो बोरी बोरीपाड़ा, बोरीपाड़ा का हेमलेट, बोरीपाड़ा का छोटा सा गांव, वो वहाँ पर पहुँच गए। There were just two just two ramshackle houses in front of us and we wondered if this was the right place. अच्छा, रैमशैकल मतलब, रैमशैकल का मतलब होता है एकदम जर्जर, एकदम टूटा फूटा, एकदम बेकार सा। तो बोले दो टूटे फूटे बेकार से घर दिखे सामने, और ऐसा लगा हम लोग को कि हम लोग सही जगह पे आए भी हैं, मतलब इसमें कोई इंसान रहता भी है कि नहीं, इतना बेकार सा टूटा सा घर था।
A wrinkled old woman sitting before one of the houses looked at us with curiosity. As we approached her, we, we signaled to Jeevan to ask the crucial question. तो जैसे ही हम लोग वहाँ पे पहुँचे तो एक बूढ़ी सी एकदम रिंकल ओल्ड में, जैसे चेहरे पे बहुत झुर्रियाँ आ गई थी, ऐसे एक बूढ़ी सी औरत वहाँ पर घर के सामने, एक घर के सामने वहाँ पे खड़ बैठी थी और वो सामने आई। तो जैसे हम उनके सामने आ गए, जब अप्रोच हुए तो हमने सिग्नल दिया जीवन को कि भाई अभी अभी काम की बात करो, एक क्रूशियल क्वेश्चन, मतलब जो हमारा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है अभी वो उठाओ, कहो अभी जिस काम से हम आए हैं, सीधा पॉइंट पे आ जाते हैं। Okay, she muttered in reply and we looked at Jeevan for a quick interpretation. He broke into a smile and informed us that she did have the rice and wanted to know who we were and why we wanted it. अच्छा, तो मटर मतलब, मटर मतलब बड़बड़ाना, धीरे से कहना। वो धीरे से जवाब में कुछ बोली। जब जीवन ने क्वेश्चन किया, जो अपना सीट के बारे में पूछना था ना कासबाई, उसने पूछा होगा, तो उसने मटर धीरे से जवाब दिया जीवन की तरफ देखकर, ठीक है। तो अच्छा जवाब दिया, and we looked at Jeevan for a, तो हमने जीवन की तरफ देखा, एक क्विक, एक क्विक इंटरप्रिटेशन मतलब कि जल्दी से व्याख्या करे, वो बताए कि उन्होंने क्या जवाब दिया, उस औरत ने क्या जवाब दिया, उसने क्या बोली। तो जीवन को, जीवन की तरफ ये देखे कि जीवन बताए मुझे अभी उसने जो बोला उस बूढ़ी औरत ने, अभी ये जीवन ट्रांसलेट करके मुझे बताएगा, ठीक है। तो जीवन क्या किया, एक हल्की सी स्माइल किया एंड, एंड ये बताया कि उनके पास है, ठीक है, उनके पास है, पर वो जानना चाहती है कि आप लोग कौन हो और क्यों ये चाहते हो, ठीक है। ओके, चलिए अभी आगे चलते हैं। It was a difficult task to keep a straight face and I had to control a strong desire to hug her. After searching for months, we had found the elusive Kasbai. देखो ये बहुत डिफ़िकल्ट काम था, बता रहे हैं, मेरे लिए बहुत हार्ड वर्क था कि मैं जब पता चल गया मुझे कि इनके पास ये सीड है, तो मेरा मन किया कि उस बूढ़ी औरत को मैं एकदम से गले लगा लूँ, ओके, हग कर लूँ, मैं उनको गले लगा लूँ, मेरी इच्छा हुई, बहुत स्ट्रांग डिज़ायर हुआ मन में, लेकिन नहीं, मुझे अपने आप को रोकना पड़ा, ठीक, क्योंकि वो आदिवासी लोग थे, पता नहीं उनका क्या मीनिंग होता है, इसके लिए वो बोले कि मुझे अपने आप को रोकना पड़ा। बहुत महीनों तक हमने जो सर्च किया था, ढूंढे, बहुत ढूँढने के बाद हमें ये इल्यूसिव, इल्यूसिव मतलब ऐसे तो होता है मायावी, ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये भी है कि डिफ़िकल्ट टू फाइंड, कैच और अचीव, जो चीज़ बड़े मुश्किल से मिले, वो इल्यूसिव कासबाई मुझे मिल गया, हमें मिल गया। We explained to her that we were from Peth nearby and we needed the seeds to grow it. हमने एक्सप्लेन किया, हमने बताया कि भाई हम पेट गांव से हैं, पास के गांव के पेट गांव से हैं, हमें ज़रूरत है इसे उगाने की, हमें ये बीज चाहिए इसलिए कि हम उगाना चाहते हैं। We asked for 10 kilograms of rice, she muttered and scowled.
Jeevan interpreted that she had never heard of Peth village and also did not have a weight scale. तो हमने बोला कि भाई हमें टेन किलोग्राम राइस चाहिए, इसका सीड टेन किलोग्राम में चाहिए। तो उसने मटर, उसने धीरे से बोला और वो चौंक गई। स्कॉल्ड मतलब स्कॉल्ड मतलब वो चौंक गई। और जीवन को, जीवन ने बताया कि उसके पास वो कभी भी पेठ नाम का विलेज कभी सुनी नहीं है। वो लोग आदिवासी थे, वो अपने गांव से कहीं बाहर जाते नहीं थे, तो इसलिए वो पेठ नाम का गांव कभी सुनी नहीं थी। इन लोगों ने बताया ना हम पेठ गांव से आए हैं, तो पेठ गांव के बारे में सुनी नहीं थी। और वो वेटिंग स्केल उसके पास नहीं था, तराजू वगैरह ये सब उसके पास नहीं था। आई बात समझ में? तो she was willing to give the seeds only in basket. We asked for a single basket of rice and Jeevan told us to pay her something. I handed over a hundred rupee note and for the first time in the last 10 minutes her face broke into a smile. She nodded her head in approval. देखिए, she was willing to give. अब वो एकदम मतलब बहुत इच्छा थी उसको ये सीट देने का कि वो टोकरी में वो देना चाहती थी, केवल टोकरी से देना, माप के देना चाहती थी क्योंकि वेटिंग स्केल नहीं था। तो हमने कहा कि भाई हमें एक सिंगल एक टोकरी का दे दीजिए बस। और जीवन ने बोला कि हमें, जीवन ने मुझे बताया कि अभी पे करो तुम उसको, आपको एक टोकरी दे दी सीट, तो अभी आप कुछ दो इसके बदले। तो मैंने उसको हंड्रेड रुपीज़ का नोट दे दिया। तो पिछले दस मिनट जब से हम उसके साथ थे, पहली बार उसने इसके चेहरे पे स्माइल आई, एकदम खुश हो गई और अपना सिर हिलाया, एक्स जैसे उसने अप्रूवल, जैसे एक्सेप्ट कर लिया हो, वो खुश थी, ठीक है, उसने अपना सिर हिलाया। ओके, लास्ट पैराग्राफ है children. As we walked back against the fading sunset, leaving behind a smile old lady, I couldn't help but wonder that here, nestling in the foothills of an unknown mountain away from the hustle and bustle of the road or the city, were the real people of India. यहाँ तक देख लेते पहले। As we walk back, जब हम जैसे ही हम वापस जाने लगे वहाँ से, जब सनसेट ऐसे होने लगा, तो जैसे शाम होने लगी थी, हम लोग जब वहाँ से छोड़ के जाने लगे, उस बूढ़ी सी स्माइलिंग औरत को छोड़ के हम जब जा रहे थे पीछे अपने, तो आ, हम लोग क्या है ना, वी कुडंट हेल्प, हम कुछ हेल्प नहीं कर सकते थे। बस हम यहाँ पे ये देख रहे थे, हम ये देखे बच्चों कि नेस्लिंग मतलब होता है जैसे शरण लेना, ठीक है, कि ये जो लोग हैं इंडिया के असली लोग हैं, जो हसल बसल, हसल बसल मतलब भाग दौड़ से दूर, हसल बसल देखो away from the hustle bustle, भाग दौड़ से दूर, और जो सिटी के रोड से भाग दौड़ से दूर, ये जो माउंटेन के नीचे जो फुथिल, फुथिल मतलब पहाड़ के नीचे का पार्ट जो होता है, तो उस पर जो लोग रहते हैं ना, यही रियल लोग हैं, यही रियल इंडिया के लोग हैं, ठीक है। ये सब दिमाग में चल रहा था। These were the people who still held on to the rich biodiversity of our land and no one even care about them. यही वो लोग हैं जो कि हमारे बायोडाइवर्सिटी मतलब जैव विविधता, हमारे जो जो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के जो हमारी ये विविधताएं हैं, जैव विविधताएं हैं, इन्होंने ही कायम रखी है, बरकरार रखी है, ये लोग ध्यान दे रहे हैं। बाकी तो सब लोगों ने भूल, सब लोग भूल चुके हैं, कोई ध्यान नहीं देता है कि आज भी कासबाई नाम का सीड ये बोते हैं, उस उस ट्रेडिशनल सीड को ये बो रहे हैं और ये बरकरार है, ठीक। They had never heard of hybrids, fertilizers, pesticide. They just grew their rice and ate. एक सेकेंड, हाँ तो सुनिए, ये लोग कभी भी हाइब्रिड्स में डिफरेंट टाइप के क्रॉप्स के बारे में नहीं सुने थे, फर्टिलाइजर्स के बारे में नहीं सुने थे, किसी भी पेस्टिसाइड, किसी भी कीटनाशक दवाइयों के बारे में नहीं सुने थे। They just grew their rice, वे जस्ट अपना चावल उगाते थे और एंड एट खा लेते थे। What they got, जो वो पाते थे वही खा लेते थे। The old lady we met had probably never left Boripada. बूढ़ी औरत जो बता रहे हैं राइटर, जिनसे इन्होंने बात की थी, वो बूढ़ी औरत जिन्होंने कासबाई का सीड दिया था, वो बता रहे कि शायद से वो अपना गांव छोड़ के कहीं पर वो गई भी नहीं थी। वो बोरीपाड़ा नाम का गांव जो है जिसमें रहती थी, उसे छोड़ के वो कहीं बाहर गई ही नहीं थी आज तक अपनी लाइफ भर में पूरा। Her world was her world was unspoiled by progress and for once I was grateful for that. Unspoiled मतलब ठीक, ठीक है, उसका वर्ल्ड प्रोग्रेस के द्वारा, हालांकि बहुत प्रोग्रेस नहीं किया था, कुछ नहीं, जस का तस वैसे ही था, लेकिन ये इनका, इनकी जो दुनिया थी एकदम अच्छी थी, ठीक थी। वो अपने दुनिया में खाते थे, रहते थे, कोई टेंशन नहीं, इसलिए ऐसा बोला जा रहा है। और एट एंड फॉर वंस, और एक बार फिर से आ, क्या है, I was grateful for that, मैं उसके लिए बहुत बहुत ग्रेटफुल था, बहुत धन्यवाद कि इन्होंने मुझे ये सीड दिया। चिल्ड्रन, आई होप आपको पसंद आया होगा। और आपको अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आपकी जो भी रिक्वायरमेंट हो आप बता सकते हो। हालांकि इस समय बच्चे एकदम से वीडियोस को नहीं देख रहे हैं क्योंकि अभी-अभी उनको बिना एग्ज़ाम दिए वो लोग चले गए हैं, इलेवेंथ में, टेंथ में आ गए हैं, ट्वेल्थ में चले गए हैं, तो शायद इसलिए वो लोग पढ़ाई नहीं कर रहे हैं। बच्चों, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप अभी से पढ़ाई शुरू कर दो, नॉलेज कभी भी बेकार नहीं जाता, आप पढ़ाई करते रहिए, करते रहिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नया लेकर, नेक्स्ट चैप्टर लेकर। Okay, bye bye, thank you.